NCERT class seventh science का ये पहला चैप्टर है, तो इसके हम महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सत्य है? तो फर्स्ट है, जो जीव अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं उसको स्वपोषी कहते हैं, और जो जीव अन्य पादपों द्वारा संश्लेषित भोजन ग्रहण करते हैं उसको हम विषमपोषी कहलाते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन सही है वो हमें बताना है। तो ऑप्शन एक और दो दोनों सही है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किन्हें पादप की खाद्य फैक्ट्रियां कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन जड़ शाखा। नीचे दिए गए कोड का सही प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इनमें से कौन सा कथन सही है? पादप की जो खाद्य फैक्ट्रियाँ किसे कहते हैं? तो केवल एक इसमें सही हो जाएगा, पत्ता है जो खाद्य फैक्ट्रियाँ कहलाता है। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण के लिए आवश्यक है? क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, कार्बन डाइऑक्साइड, जल। और नीचे दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन कीजिए। तो कौन सा ऑप्शन इसमें से सही है? तो चौथा ऑप्शन डी जो इसमें सही हो जाएगा, क्योंकि चारों इसमें सही है। प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल, सूर्य का प्रकाश, सी ओ टू और जल चारों की आवश्यकता होती है। तो डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। ए बी सी डी एन की एक दो तीन चार तीनों सही है। अगला प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा केवल ऑक्सीजन गैस बनती है और पत्तियों द्वारा, पत्तियों के अलावा पादपों के दूसरे भाग हरे भागों में भी प्रकाश संश्लेषण होता है। उपयुक्त में से कौन सा सही है? तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, केवल दो, क्योंकि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में केवल ऑक्सीजन नहीं गैस, गैस नहीं बनती, इसके अलावा और भी इसमें उत्पाद बनते हैं। तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पादपों के संदर्भ में कथनों पर विचार कीजिए। सभी पादप अपना भोजन स्वयं संश्लेषित करते हैं। पादप मृदा में उपस्थित नाइट्रोजन जड़ों की सहायता से प्राप्त करते हैं। तो इनमें से कौन सा कथन सही है? तो ऑप्शन नंबर जो बी इसमें सही है, केवल दो इसमें सही है, क्योंकि सभी पादप अपना भोजन स्वयं संश्लेषित नहीं करते हैं। कुछ पादप ऐसे भी होते हैं जो दूसरे पादपों पर निर्भर रहते हैं, जैसे कि अमरबेल। तो बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा पादप कीटों को पकड़कर अपना आहार प्राप्त करता है? तो अमरबेल, गुड़हल, घटपर्णी या फिर गुलाब। तो इनमें से जो अमरबेल है वो तो परजीवी पादप है, और घटपर्णी पादप जो होता है वो कीटाहारी पादप की श्रेणी में आता है, इसलिए अपना जो सही उत्तर हो जाएगा वो सी ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर है।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वह पोषण जिसमें कुछ जीव एक दूसरे के साथ रहते हैं और आवास और भोजन एक दूसरे के साथ बांटते हैं, सहजीवी कहलाते हैं। वह पोषण जिसमें किसी मृत एवं विघटित जैविक पदार्थों से पोषण प्राप्त करते हैं, मृत पोषण कहलाते हैं। कौन सा कथन सत्य है? तो कथन नंबर एक और दो दोनों सत्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतिम प्रश्न, सहजीवी का संबंध उदाहरण है। तो सहजीवी का उदाहरण इसमें कवक और शैवाल। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर। एक और चार, पादप और जीवाणु इसमें सहजीवी का उदाहरण है। लेकिन दोस्तों कवक और शैवाल जो होते हैं वो हमारे इसमें होते हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा।